सो, क्या bilateral hip replacement के बाद आप jogging कर सकते हो? यूजुअली हम पेशेंट्स को स्लो प्रोग्रेशन कराते हैं, मतलब आपकी hip replacement surgery हुई तो सबसे पहले तो विदाउट सपोर्ट वॉक करना होता है, और जब आप अपनी नॉर्मल लाइफ में वापस जा रहे होते हो तो आपको slow walking number of steps बढ़ाने होते हैं। मेरे बहुत सारे पेशेंट्स हैं जो surgery के एक डेढ़ महीने के बाद मुझे स्क्रीनशॉट्स भेजते हैं अपने फ़ोन से कि सर मैंने आज सात हज़ार steps की, आज दस हज़ार steps की, आज बारह हज़ार steps की है। सो, एक बार आप जब वो अचीव कर लेते हो, आपको बोलते हैं आप तेज़ चलो या brisk walk करो और उसमें नंबर ऑफ steps लो। वो जब होने लग जाता है तो हमारी hip की मसल्स, हमारी थाई की मसल्स, हमारी लेग की मसल्स मतलब स्ट्रांग हो चुकी हैं और वो उस प्रेशर को, उस लोड को ले सकती हैं जो आप jogging में उस पर डालने वाले हैं। उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप आता है लाइट jogging, यानी कि शॉर्ट steps में छोटे-छोटे कदम के साथ लाइट jogging करना, और ये सब bilateral THR के बाद किया जा सकता है। It is absolutely safe.